नमस्कार आप देख रहे हैं Unisupy और मैं हूर राहुल सिंग और हमारे साथ आज हमारे साथी पत्रकार बड़े पत्रकार हमाय साथ है अनिमे सर अनिमे सर स्वागा थे Unisupy में जिसटीज 기 चर्चान रहा है कि आखिर मोधी सरकार पान्क सल चटार काने हो चलेगी अब मेंसर जो खबर आरी है कि इंडिय के अभी बैठनक हो चुकि जा ही इस्तीफा दे के आजए मोधी साम साथ बज़ कर 45 मिट पर एक बार जो सूचना मिल लिए कि बैठक हो चुकी है और साम साथ पैटालिस बे एक बार फिर से पीम मोधी राष्टमती भावन जाएंगे और वहां पर कहा जा रहा है कि NDA का तरकार बनाने का दावा पेश कर दिया जाएगा इस दौरान जो अनिवेश्ण सूचना मिल लिए कि इडीपी ने छे मनताले समय स्पीकर पद्गी मांगी जेडियू ने तीन पद मांगे हैं चिराग ने दो एक कैबनेट एक स्वतंत्र प्रदार मांजी ने एक सिंदे ने दो तो मोधी जी इतने दबाव में कैसे काम कर पाएंगे उनकी तो पीट जुकती नहीं है देखिए बहुत बहुत शुक्रिया राहुल जी लेकिन देखिए ऐसा है नहीं जो खबर आ रही है कि इन लोगों ने इतने सीटों की डिमांड की आपने भी देखाई होगा शायद अब तक बीजेपी का इतिहास आप जो खबरे निकल कर बाहर आती है वैसा होता नहीं है य जानकारी तक नहीं मिलती ही कि क्या होने वाला है और नरेंदर मोदी जी क्या करने वाले है अभी तक जो खबर आ रही है कि उन्होंने पांच मंत्राले मांगी उन्होंने दो मंत्राले मांगी नहोंने तीन मंत्राले मांगी यह सब सुत्रों के हवाले से खबर है किसी ने तो प्रदान मंत्री करना चाहिए और ये तो बाते कल जैसे नितीश कुमार सबसे बड़ी पार्टी बनकर बिहार में उभर रहे थे एक समय ऐसा लग रहा है उनकी सीटे 15 से भी जादा हो जाएगी पास से हवा उड़ने लग गए बिहार में की नितीश कुमार ही प्रदान मंत अब उनके दोनों हाथ में लड़ू है और उनका जो सियासी इतिहास है वो आप कह सकते हैं कि वो किसी की तरफ पल्टी मार सकते हैं आज अने सर हमारा जो बातचीत करने का मुद्दा यही है कि एक तो जो ये मेंडिट आया अब तो आ गया नतीजे तो आ गए इसके फैदे और नुकसान इस चीज पर हम चाहना चाहते हैं दूसरी वाद बिहार और बंगाल नितीज कुमार जो ऐसे हैं जो कब इधर जाएं पता नहीं ममता बेनर जी जैसे मोदी हैं वो ऐसे ही उनका प्रतिरूप मान सकते हैं महिला स्वरूप में तो ममता का भी जो ऐसा है कि वो अ लाकिर पांच साल क्या सरकार चलेंगी अच्छा तीसरा पॉइंट ये है कि ऐसा लग रहा है जैसे मोदी बड़े जल्दी सरकार बनाना चाहते है क्योंकि मोदी को भी लगता है कि ये सरकार जो है पांच साल सायद चल पाए तो उससे पहले हम कुछ ऐसा कर जाए कि एक बार फिर से जनता की दिल में जगा बनाए और दुवारा अगर चुनाओ आने के नंबर आता है तो हम फिर से एक बार बड़ी मजबूत पार्टी बनके खड़ा हो सके तो तीन पॉइंट हमारे है तो सबसे पहले बात है कि ये जो आया मद्दान जनता ने वोट किया तो क्या ये मद्दान जो है कि अल्पमत में है सब खुश है कोई इवियम को दोश नहीं दे रहा है कोई कह रहा है कि हम कॉंग्रेस खुश बीजेपी करी दुखी बीजेपी है लेकिन वो सब है अब यहां पर यह है कि इस जो मैंडेट आया है इससे फायदा नुकसान क्या होगा और फा इस पार्टी को भी क्लियरमेंट चाहे वो कॉंग्रेस होती चाहे वो बीजेपी होती किसी को भी मिलता पार्टी के लिए भी सही रहता लेकिन अब चुंकि ऐसा मैंडेट जनता ने दिया है कि अब सवाल यह उटना लाजबी है कि आखिर पास साल सरकार चले गिया नहीं चल कि अगर नितीश कुमार और तीडी पी दोनों चले जाते हैं तब गर्वरुजा का मामना इंडिया की जो टीम इंडिया है जो तब वो सरकार बनाने की ओर आगे बढ़ सकते हैं और उसके बावजूद उन्हें उसके अलावा भी उनको सीटों के जरूरत पड़ेंगा क्या कि यह मिलके टोटल 28 होंगे जाके और 233 ही उनके हैं तो जेडियू के जाने और ना जाने से नितीश कुमार को भी यह पता है कि अगर मैं निकल भी जाओं तो वो में नुकसान है क्योंकि नितीश कुमार यह भली वो चाहे किसी भी तरफ रहे हैं कि मैं सत्ता से जुड़ा रहा हूं चाहे वो बिजेपी के समट्तन से रहे नितीश कुमार का अपना वोड बैंक है नितीश कुमार के बारे में जाहे जो कुछ भी कह दे लेकिन बिहार में उनकी यह स्थिती है पकड़ है वो विस्टी एस्टी जो वोटर है वो आज भी नितीश कुमार की पहली पसंद है तेजश्वी आदब ने खूब मेहनत की लेकिन वो मेहनत वोटों में वो तबदील नहीं कर पाए ऐसा लग रहा था कि आरजीडी जो है बेहतर करेगी हलाकि उसने बेहतर किया है पिछली ब पाए यो तो है और चुकि वो इंडिया गडवन्दन का एक मजबूत हिस्सा है तो अब फर्क अब जैसे देखिए एक तस्वीर वाराल हो रही है कि तेजश्वी आदब और नितीश कुमार एक ही फ्लाइट से दिल्ली पहुँचे हैं दोनों आगे पीछे पैठे हैं तो न उनको लगा कि अब इंडिया गडवन्दन वनाने की जरूरत है तो फिर वो एंडिया से पल्टी मार गए तो पिछले बार भी जब 2019 का भी चुना हुआ था तो एंडिया और बीजिये में नितीश कुमार शामिल थे और बीजिये के साथ बड़े अराम से सरकार वो चला रहे प्रद्धान मंत्री उनको एसा लगा कि नहीं मुझे परदान मंत्री वो ऐसा कहा जाता है कि वो उनकी भी इच्छा थी कि वो भी एक बार पर प्रदान मंत्री बज जा है अचल जैसा कि विधान सभा बिहार विधान सभा चुनाओ भी अब माली जी दो साली रहेगे 246 में साथ चुनाओ है वहाँ पे और पिछले चुनाओ में हमने देखा तर नितीश कुमार ने कह दिया था कि अब बस मेरा ये आखरी है लेकिन ऐसा लगता है इस लोग सभा के चुनाओं ने एक बार फिर से नितीश कुमार को जिन्दा कर दिया है नितीश कुमार के लिए जीत के लिए आप मतलब एक सिर्फ यही वज़ा नहीं है कि नितीश कुमार अच्छली बिहार में क्या है कि जिस भी सीट से नितीश कुमार के उमेदवारों को जीत मिली है वहां कि आप समीकरन देखेंगे तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ भाजपा के साथ था भाजपा कारकरताओं को वहां साथ मिला इस होजाए से जीतने में योगदान है पकड़ पहले से जादा मजबूत हुई है तो वीपी का भी वोट उन्हें मिला है और तब जाकर जीत हुई है लेकिन ऐसा नहीं है कि जेडियू बिल्कुल खत्म हो गई है बिहार में खत्म हो गई थी जेडियू भी है अभी बिहार में और नितीश कुमार जब तक रहेंगे तब तक जेडियू है बैकि उन्होंने सेकेंड लाइन उनके बात बिहार में जेडियू है लोग सबढ़ने इहां पर अभी उनका वोट बैंक है लोग वोट देते हैं पुछ ऐसे जादिया है कोरी कुल में तो वो तो उनका पक्का वोड बैंक है जो दितीश कुमार से कहीं और शिप्ते नहीं हो ने वाली अच्छा एक जी जो हम यह बात करें कि यह मोदी को क्या यकीन है कि यह 5 साल जो सरकार अब देने तो जा रहे है फटा फट काम कर रहे हो क्या यह 5 साल तक आपको लगता है कि सरकार रहेगी या मोदी भी जानते इस चीज को समझते हैं कि कभी भी कुछ भी हो सकता है तो हमें अब कुछ ऐसा करना होगा कि जन तक दिल में फ्रिसेंट जगा बना पाएं नहीं बीजेपी इससे पहली भी जब अटल विहारी वाचवई की सरकार थी दोनों ने बहुत सारे छोड़े छोड़े दलों को लेकर मिलकर भी तेरा दलों की सरकार उन्हें में चलाई फ्यूज वक्त भी ऐसा नहीं है कि बीजेपी के पास अनुवब नहीं है पकर भी जप उन्हें सरकार बन गई किस तरह से चलती कौर नराज होता है सबुए हैं अभी सबसे पहले ही कि की को कोसा मेंतिर मिलता है तक यहो आता है तेहां कहीं क्वैan के पार है ऊशनी कि आहएं कि जितनराम माजी है हो इस एक सीट्हें का लेकित कर अभी ब्रॉज के चराओ मुछंध करे से when है जिसके पास कुछ नहीं वो जीए जैसे जीतरराम था जीyinर 7 सीट है उनका लोन वो एक छीट है उनको इनको मैं सकाले पट चाहिए जीतरराम मांजी के लिए बिहार में भवन हाँ है हा को उनकी राजनीत साथ केंडर में उनको अगर पद मिल भी जाता है तो उनके ज़ादा जो इच्छा है कि उनके जो करीमी है उन्हों को कोई पाद मिल जाया अब यह सही बात है कि जब आप गडवन्दन के जरीए कोई सरकार बनाते हैं तो सबको देखना पड़ता है सबको खुश करना पड़ता है और पहले भले ही बी जेपी की सरकार थी सब को सही तरीके से देखा गया था और ऐसा नहीं कोई सवाल उठाया कभी किसी गड़वंदन ने कि हमें कोई पत नहीं मिला या हमें किनारे कर दिया कि अभी जो बात चीछ चली तो इंडिया ऐलाइंस वाले इस चीछ को उठा रहें कि आरे मोधी के साथ जो रहता है मोधी ज नहीं तो उसे चवा जाते हैं, पार्टी खतम कर देते हैं, इंडिया ऐलाइंस का हम अगर बात करें, तो आप क्या इंडिया ऐलाइंस के क्या संभावना है कि जो राहूल गांदी ने फुर सुरिंडर करा कर जो जो बन जाओ, लेकिन हमाई सरकार बन वालो लेकिंकर का ये इतिहास रहा है आप में देखा हों गाप मतलब 90 के दौर में कियी सरकारे बनाई के साहियोग से सरकारे तो बं ज cod कटी छोटी पार्टियां देवे गोडा और इंद्रकुमार गुज्राल उसके सबसे बड़कारन है अब खुमार स्वामी अभी करनाटक में थे रोम आ रहे थे बिचा रहे हैं इस तरह का का इतिहास रहा है कि सरकारे तो बना देती है लेकिन फिर जादा दिन तक सरकारे टिक रही बाती और इंडिया की सरकार बन भी जाती है तो सबसे बहला सवाल तो यह कि राहूल गांदी प एक दम स्ट्रेव फॉरवरड हैं वो किसी चीज में समझाता नहीं करती हैं पहले ही कह चुकिए कि हम बाहर से समर्थन करेंगे लेकिन जब आप उनको इतनी सीटे आ गई है तो बाहर से तो समर्थन करेंगी नहीं वो सरकार में शामिन होना चाहिए तो इंडिया के लिए ब सरकार कैसे बनाएगी बस कि कांग्रेस के लिए जो कांग्रेस को कहा जा रहा था कि अब खत्म होने वाली है वो फिर से सौ सीटे लेकर आ गई तो उसके लिए अलग खुशी वाली बात है लेकिन फिलहाल तो एंडिया की सरकार बनेगी और मुझे लगता नहीं कि जब कोई पार्टी बड़ी पार्टी जिसके पास धाई सो सरकार यह सीटे हैं तो सरकार अब देखिए पीवी नरसिम्मा राओ के वक्त भी दो सो पचीश कांग्रेस के पास थी सीटे और बड़े अराम से नरसिम्मा राओने सरकार चलाई तो ऐसा नहीं है बस यह है कि एक दल है जहा होता कि जेडियू के साथ की जरुवत होती तब एक डर था लेकिन यहां पर जेडियू भी है और जब तक यह दोनों पार्टियां नहीं छोड़ेगी बीजेपी का साथ तब तक मुश्किल नहीं आगी तब भी मुश्किली आगी ऐसा नहीं कि हाँ सरकार वो हो जाएगी मु अच्छी तरह से जानते हैं अभी आपने देखा ही चुनाओ के पहले गडवन्दन वाली बात है पहले वो जेल में गए रोम आ रहे थे वो भी कौंग्रिस का उन्हों पर देखा है इस तरह से गरिफतारी उनकी हुए थी पुरे देश ने देखा था अब ही चुनाओ भी ज बदेखा एंडारी चाला है उनके तरफा जीत में लिए तो वहां पर भी उनकी सरकार है तो ऐसा लग नहीं रहा है कि अगर टीड़ी पी चोड़ देती है और जीडीू सरकार बनी रहती है तो अभी सरकार को कोई दिकत नहीं है कोई इतनी सीटे किसी के पास नहीं कि कोई एक ले तो सरकार गिर जाएगी तो इसलिए ऐसा मुझे तो नहीं लग रहा है कि अभी कोई जल्दवारी को अभी तक जैसे होता था कि एक पूरी ताकत थी तो मन जैसा जो आया अध्यादेश लाए पास कराया जो बिलाया वो पास हुआ क्या अब उसमें समझोता करना पड़ेगा अब वो मनमानी नहीं दिखेगी आओ जैसे वो चला था कि एक देश एक चुनाओ एक ही चुनाओ सारे हम मुझे रखता वो सब बैग बिंच हो जाएंगे हाँ देखिए बहुत सारी चीज़े है तो आपके साथ कॉलेशन जे बॉर्मेंट होता है तो इस सब चीज़ों से आपको समझोता करना वो समझोता दिखेगा जैसे सरकार बनेगी आपको नज़र आगा अभी देखेगा सबसे बड़ा विवाद तो एनार्सी पर है अब जै बीजेपी अगले पांच साल तक पीछे खीच लेगी कि अब उन पर बात नहीं करना है कम से कम हाँ क्योंकि सरकार चलाना सबके लिए जरूरी है अब देखेगा कि बहुत कहीं सारे मुद्धों पर अब बीजेपी कि अब ऐसी सरकार आई है तो जनता को फैदा मिलेगी क्यो यूपी छोड़कर बीजेपी को अगर बीजेपी को यूपी से 40 सीटे और मिल जाती तो वही मैंडिट रहता दो 2014-2019 में जो मिला था अगर 40 सीटे और यूपी से जो बीजेपी को नुकसान हुआ है यूपी से अगर उतना नुकसान बीजेपी को नहीं होता तो फिर बीजेपी को लोगों ने एक दम बाइकॉट कर दिया बीजेपी का बीजेपी की पास अब भी उतना ही वोट पर तेशा थे जो पिछले बार था और उतने ही लोगों का सपोर्ट है बार यहीं दिखे की अगर मनलब वह होता तो जैसे उडिसा में बीजेपी की सरकार बन गई और आंड़ प्रदेश में मिला केरल में जहां कोई संभावना थी वहां पर उनका खाता खुल गया तो आया रो जहां अच्छा है लेकिन यह है कि यूपी से साथ मोदी ने भी उमीद नहीं की थी क्योंकि इस बार मोदी की रैली बहुत जगा यूपी में नहीं हुई उतना पर शुनौव पर चाथ नहीं कर पा रहे थी हाँ चुनाव पर चाहर नहीं किया था घर करके अपने उनको लोगों को दिया गया और वो सभी रख लगा सब्सक्वात सब्सक्राइब TW आज एक तस्वीर सामने आई है कि कॉंग्रेस दफ्तर में लखनौ के कॉंग्रेस दफ्तर में बहुत सारी मुस्लिम मैलाएं पहुंच गई थी पहुंच थी उसमें लिखा था इंडिया राहूल की गारंटी का कार्ड बाटा गया था चुनाओं से पहले मुस्लिम मेलाओं को की जैसे ही कॉंग्रेस की सरकार जीते गी तो आप लोगों को एक लाख रुपया मिलेंगे अब सोचिए मुस्लिम मालाएं पहुंच गई वहां दफ्तर कांग्रेस के हंगामा करने लगी कि मेरा एक लाख रुपया कहां है तो आप समझे कि किस तरह से लोगों को भरगलाया गया और किस तरीके से वोट लिया गया उन्हें ये तक नहीं पता कि अभी सरकार बनी नहीं लगी है उन्हें ये तक नहीं पता कि किस की सरकार बन रही है लेकिन वो लोग लाइन में बड़ी अच्छी लबी लाइल लगी थी मुस्लिम मेलाओं की कॉंग्रेस दफ्तर में लखनों की एक लाख रुपया चाहिए राहुल गांदी ने कहा था अब दीजे चुनाओं के जमानत से बाहर आए उन्होंने राहुल गांदी का फेम खा लिया तब चर्चार पब्लिक स्टेंट करने में माहिन है तो क्या के जी वाल को इंडिया बंदर को के जीवाल की ज़रुरत है ज़रुरत तो होगी अब देखें पंजाम में ही तीन सीटे मों जीत पंजाम आप भ बीजेपी सातों सीते जीत गई थी लेकिन फिर भी दिल्ली एमसीडी हो या दिल्ली विधान सवा हो लोगों ने केजरीवाल को एक तरफा वोट कि तो अब भी ऐसा नहीं आ सकता कि केजरीवाल को किनारा करके इंडिया गडवनना आगे जाएगा पता है कि जैसे दिल्ली से तो कुछ उतना है नहीं माल मसाला तो डिल्ली में वैसे भी कॉंग्रेस की सरकार इनके साथ गडवनन करने में उतने जो डिल्ली के कांग्रेसी नेता है वो सो खुश नहीं दिखते है केजरीवाल के साथ। वेसी नेता छोड़ गए कॉंग्रेस को जो अच्छे नेता थे हाँ तो ये सारी चीज़े हैं अब केजरी वाल फिलहाल जेल से तो बाहर नहीं निकल बने वाले क्योंकि अब बीजेपी अब बेखे बीजेपी के एक साथ एक सेड़ वेक ये भी लग गया महराश्ट में जैसे बीजेपी की हार में अब उद्ब ठाकरे जीत गये बड़े आराम से दस सीटे उन लेवाएं और लेकिन वही दूसरा गुड़ जो था उद्ब ठाकरे का एक नास्च इंडिया वाला वो कोई कमाल नहीं कर बाया इसी तरह पवार का जो एंसीपी था वो कुछ नहीं कर पाया तो यह मैसेज गया है कि आप रश्चारियों को जोड़ते रहेंगे जोड़ते रहेंगे ऐसा नहीं कि इस चीज के लिए मैं जह लगता है कि सब लोग करें नाराजगी है कि कोई भी कुछ भी करके आ रहा है आप उसको अपने ले ले रहें और ले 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 उसको टिकट भी यह दे रहें कि इस चीज के लोगों नाराजगी थी कि ऐसा नहीं करना चाहिए यह सारी चीज़ें लोगों ने देखी और उसका सब को अब लाज़ एक चीज यह भी मैं कि पूचू जब महराश्ट की बात करें तो ऐसा नहीं लगया महराश्ट में सबका नुक्सान हो गया नहीं महराश्ट में देखिए नुक्सान में अगर आप बात करेंगे तो बीजेपी मतलब एंडिये को ही नुक्सान हुआ है इंडिया को पायदा ही है अब देखिए जब उम्मीद थी कि उद्धर ठाकरे बिलकुल खत्म हो जाएंगे दस चीटे ले गए वो एसा लगा था कि अब तूट के बाद जो शरत पवार वाला गुठ है वो खत्म हो जाएगा तो इस तरह से अपने आपको खड़ा कर लिया उसके बाद सबसे बड़ी बात कॉंग्रेस जो लग रहा था कि कहीं नहीं है वहाँ पर सीटे ले आई और अच्छी खासे तो इस तरह से इंडिया गडवंदन को तो वहाँ बहुत फादा हुआ क्योंकि 2019 में जब उद्धर ठाकरे और बीजेपी साथ मिलकर शुनाव लड़ी थी तब वहाँ पर इन लोगों ने 70% सीटे लिया लेकिन इस बार देखिए क्या हाल हो गया नहीं अच्छा अब जैसे हम बात करें देगे नेता हो सकता है क्या अब वहां पर चुनाव आने वाले हैं और उसके जो बड़े वहां के होते हैं फैसे इंडिया गडवंधन में एक उद्धर ठाकरे है जिस पर बीजेपी की नजर है और इंडिया गडवंधन की जब बैठक वी तो उसमें खबर ये भी निकल कर आई कि आन्तरिक मसला है क्योंकि उद्धर ठाकरे ने ही कहां कि चैंदरबाबू नेडू बहुत प्रताडित हैं तो यह सारी चीज़े हैं लेकिन अगर बीजेपी उद्धर ठाकरे और हलांगे यह भी एक खबर है कि डियम के पर बीजेपी नजर बनाए भी आदिया को अब बीजे की गई कि तामिल नाडू में किसी तरह खाता खुला जा लेकिन इतनी कोशिश के बावजूर तामिल नाडू में बीजेपी कोई कमाल नहीं कर पाई वोट परतीशाथ हलांकि बढ़ा लेकिन बीजेपी कोई कमाल तामिल नाडू में नहीं कर पाई तो इसलिए बीजेपी को कोजित है कि क्यों नहीं डीम को ही जोड़ा जा तो अब डीम के भी एक option है लेकिन फिलहाल तो ऐसा ज़रूरत लग नहीं नहीं होती है तो कहीं से कुछ चमतकार कर लाते हैं तो ऐसा कुछ बैक अप रखेंगे कि अगर बाइचांस नहीं तो टीडीपी से कुछ मिलता है तो उ अब यसा मुझे लग नहीं रहा कि अंड पर पर कोई संकट है और आधा नहीं से सरकार बन भी जाए और मुझे ऐसा लग रहा है बड़े आराम से सरकार चल भी जाएगी लोंकि नितीश ओनार देखे नितीश ओनार लाइव भी है अभी आ रहे अच्छ नितीश कुमार ने देख लिए लोग सबाद चुनों में तो इसी जाद एक मिट सर्थ हां भीया अरे लाइव वे विछ लाए अरे एक मिट तो एक मिट दीज़ेगा सर्थ हां बता ही सर्थ तो नितीश कुमार अच्छी तरह जानते हैं हवा का रुख पहचानने में माहित खिलाड़ी है उनका इस चीज का हम बात के लिया केजरिवाल का भी है अच्छा केजरिवाल कुछ है उमीद कब तक बाहर आएंगे अभी केजरिवाल का तो कोई उमीद नहीं है क्योंकि केजरि सीटों का और उनको था कि इस बार हम कमाल करके दिखाएंगे एकदम से दिल्ली की जन्ता ने उनको सपोर्ट नहीं दिखाया अगर बाहर रहते तो शायद कुछ कमाल कर पाते लेकिन वो अंदर थे अंदर चले गए तो इस वज़ए से और देखा जाए तो 2019 साटों सीटे ब परासगी है तो इन लोगों ने टिकट भी बदला तो उसका भी फायदा वीजेपी को मिला हलांकि सिर्फ यूपी छोड़ दिया जा तो वीजेपी का वोट पर्तिश्यत कहीं कम हुआ नहीं है अगर यूपी की बाते है तो आपको यूपी में जो मनलब लग रहा इतना बड है अब यह तो देखिए ऐसा है कि जब कई चीजें हैं जिस पर वीजेपी को सोचना पड़ेगा कि आखिर यूपी में ऐसा हाल की हुआ है तो अखिलेश यादब ने जिस जिस जगह पर उम्मिद्वार को उतारा हुम उस जगह पर उसने बड़े अच्छे से समीक्रन देख कि किस जाती है कितने लोग है इस हिसाफ से उसने टिकट दिया और बीजेपी को बीजेपी देखिए आप सुनिए का बीजेपी को आज भी यही कह रहे हैं उसके प्रवक्ता कि बीएसपी से उन्हें बड़ी उम्मीद थी मतलब बीएसपी के बरोसे वो चुनाओ लड़ रह नहीं एक तो योगी का उन्होंने जो लिश्ट थी उसको दरकिनार किया दूसरी बात यह था कि जो हम कहें कि पेपर लिक वाला चुनाओं से थोड़ा से पहले जब पेपर लिक वाला हुआ उसमें युवा बहुत नाराज हुआ और उस चीच को अखलेश ने मुद्द भी बहुत अच्छे बनाया था पेपर लिक भी एक बहुत बड़ी नाराजगी थी लोगों में यूवां की खास कर जो वोटर है जो वोट देने के लिए लिए कितना बड़ा और चुनाओं से ठीक पहले रैसा होना और कितना अंदोलन हुआ कितने जगा क्योंकि सभी जगा था आप मंदिर की तो ऐसा मतलब एक दूसरी बात ये भी थी कि नाराजगी राजपूतों में अलग नाराजगी ब्रामनों में अलग नाराजगी तो यूपी में जिस तरह से बीजेपी ने समीक्रन को जोड़ के रखा था तो काम्याब बीजेपी वहां पर काम्याब नहीं हो अच्छा अब यह जो नतीजे आए हैं अगर हम बात के जैसा कि केजडिवाल कह गए थे कहीं योगी पे तो गाज नहीं गरी यह स्चीजगी या योगी पर कुछ करना नुकसान दायक और ज्यादा हो जाएगा हाँ अगर अभी इस माहौल में योगी आधितनात पर बीजेपी कोई अक्सल लेती है तो बीजेपी के लिए और यह घा तक है क्योंकि दोजार सताइस यूपी मुस्किल हो जाएगा फिर तो फिर तो मतलब जान कि क्या होता है कि लोग सभा विदाल सभा वे अल्कер मुद्दों पर चुना होते हैं तो जरूरी नहीं है कि लोग सभा में अगर वीजेपी तुस्की मुझे खायए में बीजेपी कमजोर हो जाएगी ग़िए लग अलग चुनाव होते हैं लोकल इसूस होते हैं लग अलग चीजें होती हैं तो इसलिए अभी से कह दा है कि लोग सभा हार गये तो विजान सभा में भी जोड़ाइस का यूपी का चुनाव हुआ यूट के नाम पर ही उसको वोट मिले कि हां योगी योगी मुकी मंतरी बनेगी अब 2007 जब आएगा तो जिस तरह की योगी की इमेज बनी संब्लों करते कि हम बेस्ट बंदा है अभी समय है योगी जी के पास और बीजेपी के पास भी जहां चूक वी जहां गलती वी उसको सुधार ने की तो ऐसा नहीं कि अभी समय नहीं है अभी बहुत समय है बीजेपी के पास अभी देखें तो गलती वह कर सकते हैं दूसरी बात लोग इस चीज को भी कह रहे हैं कि भाई जो सांसद हैं कई लोग हमारे साथी लोग गह रिपोर्टे गाउन पर करनेंगे तो वह सांसदों से काफी नाराज लोग दिखें कि सांसदों है जिन्होंने अपने गाउं को को जानती हुनी त submerढ़ाज की तब ही तो पॉनरे लोग भनती आ जिता लेंगे रह खना को यही लोगों में साज़ आ रहा है जबकि हमारा जो जिला है वो अमेठीस एकदम पास हम जाते हैं तो देखते कि फोर्लिन रास्ता बनी हाइवे बनाए बढ़िया रास्ता लेकिन क्यों हार की यह अब क्या का आज़े वार नसी को एक बेतरीन सहर बनाने में प्रदानमंतिय न नाराजगी है लोगों में थी उत्तर परदेश में देखे अगर पूरे देश में किसी मुद्दे को लगड़ नाराजगी होती तो जो इस्तिति यूपे में हुए वही इस्तिति जो है बिहार में भी होती है लेकि उत्तर परदेश में नाराजगी की वज़ा वहां की लोकल होती तो यह असर बिहार में भी दिखता मद्यपर्देश में भी दिखता राइस्थान चाहिए तो हर जगा हर जगा पीजेपी जीत गई तो अगर उत्तर परदेश में इस तरह की हार हुई है तो उत्तर परदेश की जो लोकल मुद्दे है अस्थानी मुद्दे अस्थानी न सबसे जादा उमीद बीजोपी को उत्तरपरदेश से ही थी उत्तरपरदेश और बेस्तरा उत्तरपरदेश से 20 और हो जाती तो किसी जरूती नहीं पड़ती फिर तो कामी हो जाता है इन दोनों से भार हो बचा लेकिन आप बेसिक पालग रहते हैं तो ये कैसी होता है कि हर बार हाई बहुत ज़्यादा होती है कि इस बार भार हो गया बन नतीजे आते हैं ने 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 बंगान में आपने देखा होगा एक उधारन से मैं आपको मैंत को समझाता हूं। संदेश खाली आपने नाम सुनाई होगा संदेश खाली में बीजेपी ने एक महिला को टिकट दिया और उसका आप इस तरह समझे कि जो संदेश खाली इलाका है वहां पर बीजेपी का एक भी वोटर मतलब उस पूरे इलाके में आप पूछाएं कि और कोई दूसरी पार्टी भी है कि यहां पर तो टीम सी के अलावा कोई ही नहीं अच्छा इतना वोटर तकड़ा वहां पर आप इसको ऐसे कंपेर के जिए कि जीस तरह का जो प्रभाव नरेंद्र मोदी का गुजरात में उसी तरह का प्रभाव मम्ता वेनर्जी का बंगाल में वही तुम पहते कि नर में तो इसलिए बदर जाती है दो कि डिखिऊ रहा हो गया ममता वेनर्जी कुछ संभावना है कभी ममता वेनर्जी आम भेज देते हैं कभी वह भी वही मोलमी लॉड़ बंगई है मर्टपननेर्जी अर। एनडीय तू बहुत दूरी बन गई है। जो मुम्किन नहीं लग रहे है। लिए मेरे वहारे ब्याषब की सरकार थी और मम्तमनेर्जी साथ, यह दूरिया यह इतनी बढ़ ली हिए। व्हेन पृस्द का का कोई सब्भावना नहीं। और ये तो बिलकुल लेकिन राजनीती है इसमें संभावना है तो यह राजनीती इसी का नाम है राज करने के लिए हर्मीती बन जाती है यह पी महगवा मुप्ति के साथ चली गई वहां कि लादू मिटीज ओक हो गए तो फिर यह कहा जा सकता है कि संभावना बनी रहती है ले आपने अमना समय दिया और बहुत साथ लोगों को पसंद भी आया है हमारे इसको चर्चा को और फिर से कुशिश करेंगे आगे भी जब कभी इस तरह का मामला फसे तो आपसे संपर करें बहुत बहुत धन्यवार नमस्कार ठीक है ना सिर्ट